कश्मीरी पंडितों के नरसंहार पर बनी फिल्म The Kashmir Files से पूरा बॉलीवुड डरा हुआ है। कंगना रनौत को छोड़कर एक भी स्टार ने इस फिल्म के लिए एक शब्द तक नहीं कहा है। कपिल शर्मा शो ने भी इस फिल्म के प्रमोशन से मना कर दिया है। कोई चाहता ही नहीं कि लोग इस फिल्म को देखने जाएं, लेकिन क्या है ना, ये पब्लिक है, ये सब जानती है। The Kashmir Files ने बॉलीवुड से लेकर साउथ तक की हर फिल्म को पीछे छोड़ दिया है। दुनिया भर में फिल्मों की रेटिंग देने वाली वेबसाइट आईएमडीबी ने एक लिस्ट जारी की है, जिसमें इंडिया में इस समय टॉप टेन ट्रेंड होने वाली फिल्मों के बारे में बताया गया है। इस लिस्ट में Bachchan Pandey, R R R, K G F chapter two जैसी फिल्में हैं। हैरानी की बात यह है कि इस लिस्ट में नंबर वन पर The Kashmir Files है। ये वो फिल्में हैं जिनके बारे में इस समय लोग सबसे ज्यादा सर्च कर रहे हैं। The Kashmir Files को देखिए, यहाँ इसे सबसे ज्यादा 35.7% लोग सर्च कर रहे हैं। इसके नीचे नंबर दो पर राधे श्याम है, जिसे 16.6% लोग सर्च कर रहे हैं। इन दोनों फिल्मों के सर्च रिजल्ट को देखिए कितना गैप है। इसके नीचे नंबर तीन पर आर आर आर, नंबर चार पर इथारकुक्कुम धुनिन धवन, नंबर पाँच पर के जी एफ चैप्टर टू, नंबर छः पर बच्चन पांडे और उसके नीचे डेंजरस, अटैक, सल्यूट और हीरोपंती टू जैसी फिल्में हैं। इस लिस्ट में बॉलीवुड की फिल्में नंबर छः से शुरू हो रही हैं। Akshay Kumar जैसे बड़े स्टार की फिल्म बच्चन पांडे नंबर छः पर है, जबकि Kashmir Files नंबर एक पर है। प्रभास, रामचरण, जूनियर एन टी आर और यश जैसे स्टार्स की फिल्मों को पीछे छोड़कर The Kashmir Files ने नंबर एक पर जगह बनाई है। आप समझ सकते हैं कि जिन फिल्मों के प्रमोशन पर पानी की तरह पैसा बहाया जा रहा है, उन फिल्मों में बड़े-बड़े स्टार्स हैं, फिर भी लोग उनकी फिल्म को सर्च नहीं कर रहे। वहीं दूसरी तरफ The Kashmir Files come budget की फिल्म है और उसका बड़ा प्रमोशन भी नहीं हो रहा, इसके बावजूद भी लोग उस फिल्म के बारे में दिलचस्पी ले रहे हैं। ये अपने आप में कमाल की बात है। फिलहाल इस पर आपका क्या कहना है, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।